आज हम कक्षा 10 गणित में पाठ एक के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल करेंगे। ये प्रश्न 2024 में होने वाली परीक्षा के लिए भी महत्वपूर्ण हैं। साथ साथ विद्यार्थी अपने इसकी परीक्षा की तैयारी को भी चेक कर सकते हैं। पहला प्रश्न करते हैं हम, यदि 144 और 180 का महत्तम समापवर्त तेरह एम माइनस तीन है तो m का मान ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले हम 144 और 180 का महत्तम समापवर्त निकालते हैं। इनके अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं पहले 144 और 180 का अभाज्य गुणनखंड। इसे दो से भाग किया तो दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार, फिर दो से भाग किया इसको तो दो तीन छः, दो छः बारह, फिर दो से कट जाएगा ये, और फिर दो से कट के नौ आ जाएगा। अब ये दो से ना कट के तीन से कटेगा तो तीन तीन नौ, तीन तीन। इस तरह 144 के अभाज्य गुणनखंड में दो की घात चार होगी और तीन की घात दो होगी, तीन की घात दो है। अब इसी तरह 180 के गुणनखंड करते हैं हम, दो से इसको भाग किया तो नब्बे आ जाएगा, फिर दो से भाग करेंगे तो पैंतालीस आ जाएगा। क्योंकि इसका इकाई का स्थान सम नहीं है इसलिए इसको तीन से भाग करते हैं हम, तीन एवं तीन पंद्रह, ये तीन से कट जाएगा और फिर ये तीन से कट जाएगा और लास्ट में पाँच आ जाएगा। तो इस तरह 180 के जो अभाज्य गुणनखंड आएंगे उसमें दो की घात दो आएगी क्योंकि दो दो बार ही आया है, तीन की घात दो आएगी और साथ में पाँच आएगा। अब इन दोनों से हम इसका महत्तम समापवर्त निकाल सकते हैं। 144 और 180 का महत्तम समापवर्त, देखो यहाँ दो की घात दो है और यहाँ दो की घात चार है, तो इन दोनों में उभयनिष्ठ क्या होगा, दो की घात दो और तीन की घात दो, तीन घात दोनों में दोनों ही उभयनिष्ठ हैं तो तीन की घात दो। तो इस तरह से ये इसका महत्तम समापवर्त आ गया, चार गुणा नौ बराबर छत्तीस। हमें निकालना क्या था कि अगर इसके महत्तम समापवर्त को इस संबंध से दिखाया गया है तो m का मान क्या होगा। प्रश्न के अनुसार तेरह एम माइनस तीन बराबर छत्तीस होना चाहिए क्योंकि ये तो इसका महत्तम समापवर्त है। इस तरह तेरह एम बराबर तेरह एम बराबर छत्तीस प्लस तीन हो जाएगा और m निकालने के लिए हम इस छत्तीस प्लस तीन यानी कि उनतालीस को तेरह से भाग कर देंगे तो तेरह तीन उनतालीस। इस तरह जो हमारा m का मान है वो तीन आ जाएगा। ये प्रश्न पिछली परीक्षाओं में कम से कम दो बार पूछा गया है, तो इसलिए विद्यार्थी ऐसे अलग-अलग प्रश्नों को जिसमें अलग-अलग नंबर दिए हों उनके प्रश्नों को हल करने का प्रयास करें।